हाय, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं The Lallantop. एक बार फिर शुरू है हमारा प्रोग्राम जिसका नाम है Social List. सबसे पहले बात आज के शो में क्या है खास। किसी ने पूछा पीएम कहाँ है, कोई बोला देश modi जी के साथ है। अखबार की भोपाल वाली ये तस्वीर क्यों है इतनी वायरल? इंसान ने कुत्ते को पहना दिया अपना मास्क, अब वीडियो वायरल हो रखा है। और पिक ऑफ द डे में करेंगे बात आंखों को चकमा देने वाले खिलौनों की, लेकिन उस सबसे पहले social media के आज के दिन के मुख्य समाचार। बहुत वायरल है अखबार की कतरन। दैनिक भास्कर अखबार के पहले पन्ने की तस्वीर फेसबुक से लेकर Twitter तक नजर आई। हेडलाइन थी, सरकार के मौतों के आंकड़े झूठे हैं, ये जलती चिताएं सच बोल रही हैं। आगे बताया कि सरकारी आंकड़ों में चार मौतों की बात थी भोपाल में, असल में एक सौ बारह मौतें हुई। भदभदा विश्राम घाट की जो तस्वीर दिखाई गई उसमें चालीस से ज़्यादा चिताएं जल रही थी, जो साफ बता रही थी कि सरकार क्या छुपाना चाह रही थी। माहौल एकदम से ही बदल गया है, मीडिया सरकार के लिए चुनौती बन गई है। मौतें इतनी ज़्यादा हैं कि अब तो मीडिया भी सवाल पूछने लगा है। कल ही हमने बताया था कि कैसे लखनऊ के भैंसा कुंड से शाम का वीडियो वायरल हुआ था, जिसमें बड़ी संख्या में चिताएं जलने के दृश्य थे और प्रशासन ने उसके बाद टीन से उस जगह को कवर कर दिया था जिससे कोई वीडियो ना बना सके। वजह बताई गई कि कोविड वाले शवदाह इलाके को कवर किया गया ताकि संक्रमण न फैले। फेसबुक पर आज भी वहां से जुड़ी खबरें आती रहीं। कहा गया आज एक सौ बयासी शव वहां पहुंचे। भैंसा कुंड पर फोटो खींचने या वीडियो बनने से रोकने के लिए की घेराबंदी, ऐसा लिखा। लोगों ने लिखा नाकामी छुपाई जा सकी इसलिए कवर कर रहे हैं, शर्म करो सरकार। टीन से इलाके को कवर करने की तस्वीरें आज भी खूब शेयर हुई। इस तकलीफ वाले माहौल में कुछ हल्की फुल्की चीजें भी नजर आईं जो विदेश से आईं। चौदह अप्रैल को अपलोड हुई एक तस्वीर दो हज़ार से ज्यादा बार शेयर हुई है फेसबुक पर। क्राको एनिमल वेलफेयर सोसाइटी ने ये तस्वीर साझा की। बताया पोलैंड की है। बताया कि एक महिला ने शिकायत की थी कि उन्हें पेड़ की एक टहनी पर बिना सिर का एक अजीब सा जानवर लटकता हुआ मिला है। सिर कटे जानवर की लाश मिलने पर हंगामा हो गया। लोग अपने घर की खिड़कियां बंद कर बैठे कि जाने क्या हो जाए। टीम वहां देखने पहुंची तो चौंक गई। वो जानवर न हिल रहा था, न कोई एक्टिविटी कर रहा था, न उसके हाथ पैर या सिर नजर आ रहे थे। जब नज़दीक जाके जांचा तो पता चला कि ये क्वासांग है। एक तो समझ नहीं आता कि इस चीज़ को कहते क्या हैं, क्रासांट, क्रेशांट, कुसांग या जैसे हम लोग पढ़ देते हैं क्रोइसेंट। हाँ, तो जो कुछ भी हो वही डबल रोटी का भाई भतीजा वही निकला। तो वैसे वो महिला डरी थी, ठीक डरी थी। जिस चीज़ का नाम लेने में इतनी समस्या हो उसे बिना सिर का जानवर कह देना कहीं ज़्यादा आसान है। यूट्यूब पर जमकर वायरल है केरल के एक व्यक्ति का वीडियो आया है दुबई से। नजर आता है कि वीडियो में वो व्यक्ति वही कर रहा है जिसमें हम एक्सपर्ट हैं, पैर अड़ाने में। एक चोर चोरी करके भाग रहा था, हमारे बंदे ने एकदम मौके पर पैर अड़ा दिया। चोर ये जा और वो जा, नाम पता लगा कोझी के जफर हैं, जिन्होंने एक बार टांग अड़ा के 80 लाख की लूट रोक ली। अब लोग उनकी तारीफ करते नहीं थक रहे। शो में आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं Social media के आज के दिन की और बड़ी हलचलों की। Pooja Bedi अपने ट्वीट्स पर घिरी हैं। दो रोज पहले एक वीडियो डाला, एक बोट पर ऐसे सफर कर रही थी, joy of living in healthy happy Goa बता रही थी। कैप्शन में और भी लिखा था, कोई डर नहीं, अपना माइंड फ्री रखें, जिंदगी जीने के लिए है, ऐसा वायरस जो जाने वाला नहीं है उससे डर के बंध के मास्क में सालों के लिए जीने के लिए नहीं है। अगर आप कल मास्क लगाकर लॉकडाउन का पालन करके भी मर गए तो आपका सबसे बड़ा रिग्रेट क्या होगा। लोगों ने ये पढ़ा तो भड़क गए। लोगों ने कहा मैंने अपने पिता, अपने भतीजे को खो दिया, अपने दोस्त को खो दिया, दोस्तों के ग्रुप में 10 से ज़्यादा लोग वायरस की चपेट में हैं, तुम एलिटिस्ट मूर्खों को मिस इंफॉर्मेशन फैलाने से रोकना चाहिए खुद। लोगों ने कहा उन डॉक्टर्स से पूछो जो तुम जैसों के लिए अपनी जान खतरे में डाल रहे हैं। लोगों ने कहा कि मैंने क्या पढ़ा, मैं एक अमीर प्रिविलेज्ड मूढ़ हूं जिसने ना विज्ञान समझने पे पैसे खर्च किए ना इस पर कि Social media पे क्या अपडेट करें, कम से कम एक ढंग का पीआर पर्सन रख लो। कुछ ने कहा दिन की सबसे मूर्खतापूर्ण चीज जो मैंने देखी, कुल जमा मामला प्रिविलेज का है, खुद पर नहीं बीती तो सब बढ़िया है, खुला आसमान है, पानी है, साफ हवा है, मास्क लगाने की जरूरत नहीं है, दूसरों की मौत के बीच शो ऑफ है, जिसका जो प्रिविलेज है वो उसके मजे ले रहा है, कोई चुनावी रैली कर रहा है, कोई कह रहा है बंद कमरे में नहीं हो रहा तो इसलिए कुंभ से कोरोना नहीं फैलेगा, और कोई गोवा मजे कर रहा है, जनता सब देख रही है, झेल रही है, उससे अब देखा नहीं जा रहा इसलिए कह देती है। बात करते हैं Twitter की। ट्रेंड होता नजर आया हैशटैग वेयर इज पीएम, एक हैशटैग और चला modi मेड डिजास्टर, एक हैशटैग और modi गवर्नमेंट से ना हो पाएगा, हैशटैग Pappu, हैशटैग Desh Modi Ji Ke Saath है, ये भी चले। कुछ कांग्रेस के समर्थकों ने चलाया, कुछ कांग्रेस ने ही चलाया और कुछ बाकी पार्टियों ने, कुछ भाजपा समर्थकों ने ये तमाम ट्रेंड चलाए। कांग्रेस ने लिखा मिस्टर स्टार कैंपेनर, देश इमरजेंसी में है, चुनाव बंद करें, सरकार चलाएं। लिखा गया दिन भर में 2 लाख से ज़्यादा केस आए, ग्यारह सौ पचासी मौतें हुई, पीएम modi सोनार बांग्ला कर रहे हैं। खुद को Aassan Maulaana JMH President Tamilnadu Youth Congress, ये इनका बायो लिखा था। इनके अकाउंट से तो बहुत ही बुरा ट्वीट आया। कैप्शन दिया इफ वी सेक्रीफाइस और फोटो डाली जिसमें लिखा था फलाना प्राचीन ट्राइब सूखे या महामारी के मौके पर भगवान को अपने लीडर की बलि दे देती थी। आगे लिखा मैं किसी चीज़ का इशारा नहीं कर रहा, बस एक सुंदर रिवाज था। इस ट्वीट में किसी का नाम नहीं लिखा था, लेकिन ये बहुत बेहुदा ट्वीट था। आसन जी हम कबीलाई सोच से आगे बढ़ चुके हैं, पर्याप्त लाशें देख चुके हैं, हमारी कोशिश है कि एक नया आदमी न मरे। इस मौके पर किसी की मौत की कामना से घटिया कुछ नहीं हो सकता।
हैशटैग Pappu और हैशटैग modi गवर्नमेंट से ना हो पाएगा वाले हैशटैग भी कांग्रेस समर्थक चलाते मिले। मनमोहन सिंह को याद किया गया, उस मीम का सहारा लिया गया जिसमें कहा गया कि सोने की खोज में हमने हीरा गंवा दिया। पीएम modi की भांति भांति की तस्वीरें दिखाते हुए उनको असली Pappu कहते हुए ट्वीट दिखे। बदले में हैशटैग Desh Modi Ji Ke Saath है चलाया गया। बताया कि किस प्रकार पीएम modi दुनिया के सबसे अच्छे लीडर हैं। बीजेपी के नेशनल सेक्रेटरी बताते मिले कि मॉर्निंग कंसल्ट की latest global leader approval ratings के हिसाब से narendra modi ग्लोबल लीडर्स में तिहत्तर परसेंट के हाईएस्ट अप्रूवल रेटिंग पर हैं। आज से पहले इनने जिस किसी का भी नाम लिया हो, कभी किसी ने सुना हो तो कमेंट बॉक्स में बताए, मैंने नहीं सुना, कम जानता हूँ थोड़ा मैं। और राम जी की फोटो लगा के कहा गया हैशटैग Desh Modi Ji Ke Saath है। कुछ ने लिखा हाँ हमने थाली पीटी क्योंकि हमें पुलिस और डॉक्टर को पीटना नहीं आता, हाँ हमने दिए जलाए क्योंकि हमें देश जलाना नहीं आता। कुछ ने इस हैशटैग में भी सरकार का विरोध किया, लिखा अफवाह है, सच पता नहीं, लेकिन सुना है कि डिमांड देखते हुए modi जी शमशान और कब्रिस्तान का ठेका अडानी को देने जा रहे हैं। अफवाह ही है, अफवाह ही है, ऐसी कोई खबर नहीं आई है, ऐसी बेकार की बातें न फैलाएं। माहौल बहुत ख़राब है तो चलिए कुछ हल्के फुल्के वीडियोस दिखाते हैं जो मन थोड़ा हल्का करेंगे। एक आदमी का वीडियो वायरल है इन दिनों, है जाने कब का कहाँ का, लेकिन वो अपने कुत्ते को मास्क लगाए जा रहा था। पीठ पर लदे कुत्ते के मुंह पे मास्क था, इंसान के मुंह पे नहीं था। वीडियो बनाने वाले ने पूछा तुमने मास्क नहीं लगाया है, इसने लगाया है? तो जवाब आया मैं मर जाऊंगा, इसको नहीं मरने दूंगा, मेरे बचपन का पाला हुआ बच्चा है। अब इस वीडियो को देखकर पहली बात तो ये आती है कि वायरस ऐसे काम नहीं करता, और भलाई इसी में है कि बंदा मास्क लगा ले, जिसके कारण दोनों लोग ऑब्वियसली सुरक्षित रहें। पर, पर समझदारी की वो बातें किसी और मौके के लिए। फिलहाल तो इस वीडियो को देखकर ही एक हल्की मुस्कान लोगों के मुंह पे आ गई।
क्या नाम है तुम्हारा?
मोहनलाल देवांगन।
और तुम्हारा इसका डॉगी का?
इसका नाम पुरु।
पुरु। तो तुम मास्क नहीं लगाए हो, इसको लगा दिए हो यार।
अरे मैं तो मर जाऊंगा लेकिन इसको मरने नहीं दूंगा।
अरे वाह, ठीक ठीक।
ये मेरे बचपन के पाले हुए बच्चा है।
अगली तस्वीर देख के आपकी आंखों से खून आ सकता है क्योंकि किसी ने मैगी लड्डू बना दिए हैं। माने बाकायदे मैगी के ऊपर काजू वाजू लगा दिए हैं। लिखा गया दुनिया पहले ही कम भुगत रही थी क्या, जब किसी ने मैगी लड्डू भी बना दिए। ये मैगी लड्डू देखिए, इस टेस्ट पे आपका क्या विचार है? आप क्या जीवन में कभी ऐसी कोई चीज़ खाना चाहेंगे? वो सब बताने के लिए कमेंट बॉक्स है, ना बताएं तो भी मन ही मन सोच लें। पर क्या आप, क्या कोई भी ये खाना चाहेगा? Social List में अब बारी है पिक ऑफ द डे की। आज बात करेंगे एक चैनल की, नाम है ग्रैंड इल्यूजन। ये ग्रैंड इल्यूजन्स, एक एस छूट जाता है। ये अनयूजुअल से खिलौने इकट्ठा करते हैं, बताते हैं बीस हजार से ज़्यादा का इनका कलेक्शन हो गया है। मेन फंडा ये है कि खिलौनों का कुछ चौंकाऊ मैकेनिज्म आपको दिखाएं और उसके पीछे की साइंस बताएं और आपको एकदम से चौंका दें। जैसे वो मछली जो टाई जैसी पहनी जा सकती है, या ये दिखाते हैं पाइथागोरा या ग्रीडी कप जिसमें ज़्यादा ड्रिंक भर लो तो वो अपने आप बहने लगता है उसमें से ड्रिंक्स। ऐसा एसेंस कप दिखाया गया जो एक बार में आप ऐसे टहकाओगे तो आपको चाय देगा और दूसरी बार में टहकाओगे तो आपको वो दूध निकाल के देगा। ऐसे ही विचित्र चीज़ों के पीछे की साइंस, ये कैसे होता है, खिलौने कैसे बनते हैं, ये सब इस चैनल पे बताते हैं, आप देख सकते हैं। बाकी आज के Social List में इतना ही। अब मुलाकात होगी सीधे सोमवार को। उम्मीद है आपको कुछ बदलाव भी देखने को मिले। चिंता मत कीजिए, मैं कहीं नहीं जा रहा, लेकिन अभी के लिए जा रहा हूँ। तो कहते हैं टाटा।